दस्काई इच पिंक के सेट पर हकीकत में फूट फूट कर रो पड़ी थी प्रियंका चोपड़ा जाने क्या थी वज़े बलेवुड की देसी गरल प्रियंका चोपड़ा फिल्म दस्काई इच पिंक से बलेवुड में कमबैक कर रही है फिल्म का ट्रेलर कुछ वक्ट पहले रिलीज हुआ था जिसे दशकों ने काफी प्यार दिया ऐसे में अब स्टार कास्ट फिल्म के प्रमोशन में जुड़ गई है फिल्म के प्रमोशन के दौरान डायरेक्टर ने प्रियंका चोपढा से जुड़े एक किस्से का खुलासा किया है दरसल दसकाई इच्पिंक का निर्देशन शोनाली बोस ने किया है फिल्म के प्रमोशन के दौरान शोनाली ने फिल्म से जुड़ा एक किसा बताया शोनाली ने बताया कि एक सीन में प्रियंका को रोना था लेकिन सीन खत्म होने के बाद भी प्रियंका फूट फूट कर रोती रही शोनाली बोस सिर्फ असिल्म की निर्देशक ही नहीं है बलकि प्रियंका की काफी अच्छी दोस्त भी है ऐसे में रोते हुए शूट करते वक्त प्रियंका को शोनाली के बेटे की मौत वाला वाक्या याद आ गया जिससे प्रियंका हकीकत में ही रोने लगी शोनाली ने बताया कि प्रियंका कहे जा रही थी कि मुझे माप कर दो मुझे माप कर दो प्रियंका ने कहा अब मुझे समझ में आया कि एक बच्चे को खोने का दर्ब क्या होता है मुझे इशलू के लिए बहुत दुख है वहीं सुनाली इस पूरे वाकिके दवरान प्रियंका को समभालने की कोशिश कर रही थी गौर तलब है कि इशलू, इशान, शुनाली बोस सा बेटा था जिसकी 16 साल की उमर में मौत हो गई थी मीडिया रेपोर्ट्स के मताबिक इशान की मौत इलेक ट्रिक रेजर से करंट लगने के कारण हुई थी वहीं इस फिल्म की बात करें तो फिल्म में प्रियंका चोपड़ा के साथ ही फरहान अखतार, जायरा वसीम और रोहित सराफ नजर आएंगे फिल्म में जायरा के किरदार आयाशा को इम्यून डेपिशियंसी डिसार्डर नामक बिमारी होती है बता दें कि फिल्म 11 अक्टूमर को रिलीज होगी